ओके, तो कल जो हमारे दो टॉपिक्स रह गए थे आज हम वो करेंगे, right? Mains point of view से हैं वो दोनों टॉपिक्स न्यूज़पेपर एनालिसिस के। कल हमने हरियाणा वाला कर लिया था, ठीक है। तो आज हम करेंगे भक्ति मूवमेंट का क्वेश्चन। बेसिकली हिंदू न्यूज़पेपर में ट्वेंटी थर्ड ऑफ नवंबर को एक एडविटोरियल आया था। क्या आया था? एडविटोरियल। एक एडविटोरियल आया था। एडविटोरियल क्या होता है? जिसमें एक ऐसे मोदी की फ़ोटो लगी थी, यहाँ योगी की फ़ोटो लगी थी और ये यूपी गवर्नमेंट की एड थी। यूपी गवर्नमेंट की एड थी जिसमें ये लिखा हुआ था कि हर कि हम इस बारी 500 साल मनाएँगे संत मीराबाई के। संत मीराबाई, मीरा आपको पता ही है, तो उसके 500 इयर्स हम लोग मनाएँगे, ठीक है। तो ये एडविटोरियल है, न्यूज़ नहीं आई थी, एडविटोरियल आया था। तो अब ये यूपी गवर्नमेंट मनाने जा रही है 500 इयर्स और ऊपर से 500 इयर्स भी हैं, तो एक बहुत बड़ी इवेंट बन जाती है, खास करके तब जब गवर्नमेंट इसको सेलिब्रेट कर रही है। तो अब आपको यूपीएससी में या केएस में क्वेश्चन क्या आ सकता है? क्वेश्चन आपको ये नहीं आएगा कि हाँ, क्वेश्चन आपको मीराबाई के ऊपर भी आ सकता है और क्वेश्चन आपको भक्ति मूवमेंट के ऊपर भी आ सकता है, क्योंकि मीराबाई भक्ति मूवमेंट की सेंट थी, राइट। और सिर्फ मीराबाई के ऊपर नहीं, क्वेश्चन आपको और भी भक्ति मूवमेंट के सेंट्स के ऊपर आ सकते हैं। अब भक्ति मूवमेंट तो आप लोग डिटेल में तो हिस्ट्री में करोगे, लेकिन उससे कुछ कुछ चीज़ें जो जुड़ी हुई हैं वो न्यूज़ के रिगार्डिंग वो हम आज यहाँ पर करेंगे जितना हमसे हो पाएगा, राइट। तो मीराबाई जो थी, जब उसकी मैरिज हुई तो उसकी मैरिज जो थी वो सक्सेसफुल नहीं रही। जब उसकी मैरिज सक्सेसफुल नहीं रही तो वो भक्ति में पड़ गई, ठीक है। जब वो भक्ति में चली गई तो यहीं से उसकी संत बनने की प्रक्रिया स्टार्ट हो गई, ठीक है।
वो बहुत सारी जगह पर घूमने लगी, जैसे वृंदावन, मथुरा, ठीक है, यहाँ पर ये यूपी में ही है सारे, आप उत्तराखंड में भी चले गए तो यहाँ पर वो घूमने लगी, ठीक है। तो तभी यूपी गवर्नमेंट इसको सेलिब्रेट करने जा रही है क्योंकि उसकी एनिवर्सरी, ठीक है। अब भक्ति मूवमेंट जो है इंडिया में स्टार्ट कैसे हुई, उसके कॉजेज़ क्या थे, तो आप लिखो causes for origin of Bhakti movement, causes for origin of Bhakti movement, causes of origin of Bhakti movement. साथ में हम ये भी करेंगे स्प्रेड ऑफ भक्ति मूवमेंट। पहले स्प्रेड कर लेते हैं, कॉजेज़ को लिखा रहने दो, एक पेज छोड़ दो, हम स्प्रेड पहले कर लेते हैं, स्प्रेड ऑफ भक्ति मूवमेंट। तो देखो इतना हमें पता है कि भक्ति मूवमेंट से जो नाम जुड़े हुए हैं वो संत कबीर, गुरु नानक, इन लोगों के जुड़े हुए हैं, रविदास, कबीरदास। बट ये लोग नॉर्थ इंडिया में थे, ठीक है, और ये बाद में फिफ्टींथ से सेवनटीन्थ सेंचुरी की बात है जब ये लोग आए। लेकिन भक्ति मूवमेंट सिक्स्थ से सेवन्थ सेंचुरी में स्टार्ट हो गई थी। कहाँ पर? तमिलनाडु में। सिक्स से सेवन्थ सेंचुरी में तमिलनाडु में स्टार्ट हो गई थी। अलवर्स होते थे वहाँ पे, अलवर्स उन्होंने स्टार्ट करी थी, ठीक है। अलवर्स जो थे वो वैष्णवाइट्स थे और नयनकार्स थे, N A Y A N, Nayanar, sorry नयनकार्स नहीं, नयनार्स, ये शिवाइट्स थे। हिंदूज में वो मतलब दो में ये डिवाइडेड थे, वैष्णवाइट्स और शिवाइट्स, ठीक है, अलवर्स और नयनर्स। यहाँ से भक्ति मूवमेंट की स्टार्ट होती है तमिलनाडु में सिक्स्थ सेवन्थ सेंचुरी में, सिक्स्थ और सेवन्थ सेंचुरी में। संत तुकाराम इसका मेन करता धरता था, ठीक है। यहाँ से भक्ति मूवमेंट स्प्रेड होती है कर्नाटका में। कर्नाटका में इसकी जो नेबरिंग स्टेट है कर्नाटका, वहाँ पर स्प्रेड होती है। वहाँ पर इसका एक मेन संत था Basavanna, B A S A V A double N A, Basavanna, जो कि ट्वेल्थ सेंचुरी में के आसपास की बात है, ठीक है। कर्नाटका से ये भक्ति मूवमेंट स्प्रेड होने होते होते ये चली जाती है महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में और ये डेट है थर्टीन्थ सेंचुरी, ठीक है। और वहाँ से ये चलती है नॉर्थ इंडिया में, जहाँ पर संत कबीर, रविदास, गुरु नानक, ये सब लोग इसको पॉपुलराइज करते हैं। इसकी डेट है फिफ्टींथ और सेवनटीन्थ सेंचुरी, फिफ्टींथ से सेवनटीन्थ सेंचुरी, ठीक है, जिसके अंदर मीराबाई भी है, राइट। तो ये ब्रीफली हमने डिस्कस किया है इसका स्प्रेड। अब हम देखेंगे इसके causes for the origin of Bhakti movement. तो सबसे पहला कॉज था इसका सोशल रिजिडिटी, ठीक है। आपने लिखना कैसे है, आपने लिखना है कि India was socially very rigid at that time because there were four classes in the society. कौन कौन सी? सबसे ऊपर कौन थे? कौन थे सबसे ऊपर? ब्राह्मण्स, फिर क्षत्रियस, फिर वैश्यास और फिर शूद्रास। अब जितने भी टेंपल के अंदर रिचुअल्स वगैरह होते थे वो ब्राह्मणास करते थे और किसी को करने की वो अनुमति नहीं थी। नंबर टू, ये सारे जो टेक्स्ट थे ये सारे संस्कृत में थे, ठीक है, और ये लोकल लैंग्वेजेस में नहीं थे। नंबर थ्री, ये ये मोनोथिज्म में विश्वास नहीं करते थे, बल्कि ये आइडल वर्शिप में विश्वास करते थे, ठीक है। मोनोथिज्म होता है एक ही भगवान को मानना, आइडल वर्शिप होता है बहुत सारी आइडल्स को आप वर्शिप कर सकते हो, राम को, कृष्ण को, शिव को, बहुत सारे आइडल को आप वर्शिप कर सकते हो, ठीक है। नंबर सेकंड, एक और पॉइंट है इसका कि ये इस, इस हिंदू रिलीजन में भगवान की पूजा करना आसान नहीं था, मुश्किल था, ठीक है, सिंप्लिसिटी नहीं थी, ठीक है। पूजा करवानी हो तो काफ़ी महंगी पड़ती थी, कॉस्टली भी पड़ती थी, ठीक है। और ब्राह्मणास कई बारी जो होते थे वो आपको अपशब्द भी बोल देते थे, श्राप भी दे देते थे, अगर आप उनको कुछ कह दो श्राप भी दे देते थे। रही बात शूद्रास की, जो लास्ट वाली क्लास थी, उनको ना मंदिर में जाने की इजाज़त थी ना पूजा कराने की इजाज़त थी, तो वो तो बिल्कुल ही हिंदू रिलीजन के अगेंस्ट हो गए थे, ठीक है। और रही बात वैश्यास की और क्षत्रियास की, उनको वो रिस्पेक्ट नहीं मिल रही थी जितनी वो चाहते थे। वैश्यास और वैश्यास के पास पैसा बहुत था, क्षत्रियस जो थे वो राजा के साथ होते थे, कई बारी वो सेना में होते थे, कई बारी वो वज़ीर होते थे राजा के, उच्च उच्च पोस्ट के ऊपर, हाई पोस्ट के ऊपर वो तैनात होते थे, लेकिन फिर भी वो ब्राह्मणास की डोमिनेशन में उनको जीना पड़ता था। अब कोई भी किसी की डोमिनेशन में जीना नहीं चाहता है, ठीक है, इसलिए वो कुछ ऐसा ढूंढ रहे थे कि जिसमें सिंप्लिसिटी हो, जिसमें भक्ति करना बहुत इजी हो और जिसमें उनको किसी के आगे झुकना नहीं पड़े, जैसे कि ब्राह्मणास के आगे झुकना नहीं पड़े, और इतना कॉस्ट इफेक्टिव भी हो, यानी कि पैसा कम लगे पूजा वगैरह में, और भगवान की पूजा करना आसान हो, ठीक है। तो इसी वजह से भक्ति मूवमेंट का स्टार्ट हुआ, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट था social rigidity. Number two, simplicity. Bhakti movement simplicity provide करता था, जैसे कि मैंने ऊपर बोला। Number three point, Sufism. Sufism, Sufism भी इलेवेंथ ट्वेल्थ सेंचुरी में स्टार्ट हुआ, जो कि मुस्लिम्स में से निकला। जैसे भक्ति काल हिंदूज में से निकला तो सूफिज्म मुस्लिम्स में से निकला। सूफिज्म में क्या था, वहाँ पर भी जो कट्टर मुस्लिम होते थे वो उनके अगेंस्ट जाके थोड़ा मुस्लिम रिलीजन को थोड़ा सिंपल बनाना चाहते थे। और दूसरा, हिंदू मुस्लिम में जो गैप आ रहा था, हिंदू मुस्लिम में जो गैप आ रहा था, जो कन्फ्लिक्ट्स राइज हो रहे थे, वो उसको कम करना चाहते थे। सुकून, सूफिज्म। और दूसरी तरफ भक्ति काल के जो लोग थे वो भी यही कर रहे थे, हिंदू मुस्लिम में जो गैप आ रहा था वो उसको कम कर रहे थे, है ना। तो दोनों सूफिज्म और भक्तिज्म में दोनों का एम एक ही था। एक तो सिंप्लिसिटी लाना, सोशल रिजिडिटी को कम करना और हिंदू मुस्लिम के गैप को कम करना। लास्ट पॉइंट है इसका रिफॉर्म्स। भक्ति काल में हम हिंदू धर्म के अंदर रिफॉर्म्स ला रहे थे, ठीक है, रिफॉर्म्स ला रहे थे हम लोग, ठीक है। यानी कि हिंदू धर्म में जितनी भी रिजिडिटी आ चुकी है उसको हम रिफॉर्म करके एक नया जीवन उसमें डाल रहे थे। फॉर एग्जाम्पल, संस्कृत जो है, हम संस्कृत को छोड़कर लोकल लैंग्वेजेस में, अ, रिलीजन की प्रमोशन कर रहे थे, ठीक है। लोकल लैंग्वेजेस बेसिकली उस टाइम पे ज़्यादातर आप देखोगे तो प्राकृत लैंग्वेज बोली जाती थी, जो कि कॉमन मैन की लैंग्वेज थी, और संस्कृत जो थी वो सिर्फ ब्राह्मणास वगैरह या हाई कास्ट के लोग ही बोलते थे। संस्कृत को लर्न करना भी कॉस्टली था, मुश्किल था, और ब्राह्मणास से सीखनी पड़ती थी, जबकि प्राकृत आप हाउस होल्ड लैंग्वेज थी। और भक्ति के लोगों ने, जो गुरु थे, उन्होंने प्राकृत लैंग्वेज में ही अपने, अ, सरमोन्स देने स्टार्ट किए। अब हम लिखेंगे features of Bhakti movement. Number one, monotheism.
तो जैसे हमने देखा कि हिंदू धर्म जो है वो पॉलीथीज्म में विश्वास करता है। पॉली यानी बहुत ज़्यादा भगवान को मानना, जो कि बहुत मुश्किल भी होता है, लेकिन भक्ति भक्ति काल में मोनोथीज्म के ऊपर यानी वन गॉड के ऊपर जोर दिया गया। नंबर टू, गुरुज। यहाँ पे गुरुज की परंपरा स्टार्ट हुई। गुरुज जो कि मेंटर्स भी थे और परसेप्टर्स भी थे, मेंटर्स भी थे और परसेप्टर्स भी थे, ठीक है। तो गुरुज की परंपरा स्टार्ट हुई, ठीक है, जैसे कबीरदास, रविदास, गुरु नानक, संत मीराबाई, इनकी परंपरा स्टार्ट हुई। नेक्स्ट पॉइंट, यूनिवर्सल ब्रदरहुड। ये लोग यूनिवर्सल ब्रदरहुड को प्रीच करते थे, सिखाते थे, जिसके अंदर सोशल इक्वालिटी सिखाई जाती थी और फ्रेटर्निटी सिखाई जाती थी। हिंदू मुस्लिम के बीच में गैप कम करने की बात होती थी। Next point, singing hymns. Hymns, H Y M E S, hymns होते हैं शब्द कीर्तन। तो ये लोग सिंगिंग हाइम्स करते करते गलियों में भी घूमते थे, ठीक है, जैसे कि पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, ये मीरा ने सॉन्ग जो है ये खुद कंपोज किया था, ठीक है। तो ये सिंगिंग हाइम्स में, हाइम्स की सिंगिंग में विश्वास रखते थे, पूजा में, वर्शिप में विश्वास रखते थे। और ये लोग आइडल वर्शिप, आइडल वर्शिप यानी मूर्ति पूजा के खिलाफ थे। लास्ट पॉइंट, लोकल लैंग्वेजेस। जितनी भी भक्ति काल की चीज़ें होती थी वो सारी लोकल लैंग्वेजेस के अंदर होती थी। फॉर एग्जाम्पल, मैंने बताया कि हिंदू लोग संस्कृत में ये सारा कुछ करते थे पहले, भक्ति काल से पहले, और मुस्लिम लोग जो थे वो पर्शियन और अरेबिक में करते थे, ठीक है। पर्शियन अरेबिक पढ़ना भी मुश्किल था और ये संस्कृत पढ़ना भी मुश्किल था। फिर इन्होंने किया क्या, लोकल लैंग्वेजेस को प्रमोट करना स्टार्ट किया। सिग्निफिकेंस ऑफ भक्ति मूवमेंट, क्योंकि हम मेंस का क्वेश्चन कर रहे हैं, कल हमने पहले तीन प्रीलिम्स के किए थे, वो शॉर्ट में होते हैं, तो मेंस का क्वेश्चन थोड़ा डिटेल में होता है, उसका एक स्ट्रक्चर बनाना पड़ता है। अगर आपको भक्ति काल का क्वेश्चन आए तो उसमें आपने उसके, उसके अंदर वो कॉजेज़ भी पूछ सकता है, उसके अंदर वो आपको फीचर्स भी पूछ सकता है, उसके अंदर वो आपको सिग्निफिकेंस भी पूछ सकता है। तो हम तीनों करेंगे। तो significance number one, social impact.
सोशल इम्पैक्ट ये था कि ये हिंदू धर्म को रिफॉर्म किया जा रहा था यहाँ पे, reforming Hinduism and teaching religious harmony, right. तो इसका सोशल इम्पैक्ट आपको पता चली गया अब तक कि ये सारा कुछ था, ठीक है। Fraternity, friendliness, lessening the gap between Hindus and Muslims and all that, ठीक है। Next, religious impact. Religious impact ये था हिंदू मुस्लिम के अंदर ब्रदरहुड प्रमोट हुआ। दूसरा, शूद्रास भी इसके फोल्ड में आ गए, सबसे बड़ा इंपैक्ट शूद्रास जो था सबसे ज़्यादा वो लोग इसके फोल्ड में, भक्ति के फोल्ड में आ गए, तो ये इसका रिलीजियस इंपैक्ट था। Promotion of local languages, Braj भाषा, अवधि लैंग्वेज, हिंदी लैंग्वेज, ये सारी लैंग्वेजेस जो थी, प्राकृत लैंग्वेज, ये सारी प्रमोट होने लगी। हिंदी उस टाइम ब्रज भाषा और अवधि में बोली जाती थी। लास्ट पॉइंट, मॉरल वैल्यूज़ का प्रमोशन, मॉरल वैल्यूज़। तो ये मॉरल वैल्यूज़ सिखाते थे, जैसे honesty, speaking the truth, honesty, speaking the truth, purity, pure life, living a pure life, इस तरह की चीज़ें भक्ति मूवमेंट में सिखाई जाती थी। तो हमने देखा, ब्रीफ में हमने देखा कि हाँ, भक्ति काल का स्प्रेड कहाँ हुआ, तमिलनाडु में, फिर कर्नाटका में, फिर महाराष्ट्र में, फिर नॉर्थ इंडिया में। फिर इसका हमने बाकी चीज़ें भी देख ली। अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे आ जाते हैं आज के। न्यूज़ ये है, ये द हिंदू के पेज 4 पर आई थी 23 नवंबर को। न्यूज़ ये थी, Bihar cabinet, Bihar cabinet approves resolution demanding special status for the state.
बिहार ने अपनी असेंबली में स्पेशल स्टेटस को मंजूरी दे दी है, यानी खुद ही पास कर दिया बिल कि हमारा, हमें स्पेशल स्टेटस मिलना चाहिए। ये क्वेश्चन आपको जीएस पेपर 2 के में आ सकता है। कहाँ पर? जीएस पेपर 2 का अगर आप सिलेबस देखोगे तो उसमें है एक section issues and challenges pertaining to federal structure, issues and challenges pertaining to the federal structure. नहीं तो जीएस पेपर 3 में भी आ सकता है। कहाँ पर? सेक्शन का नाम है inclusive growth, inclusive growth and issues arising from it. ठीक है ना, हमें पता होना चाहिए ये क्वेश्चन आएगा कहाँ पर, यूज़ कहाँ पे होगा। ठीक है, तो जीएस पेपर 2 में भी यूज़ हो सकता है, पेपर 3 में भी यूज़ हो सकता है। अब देखो, हमें ये पता होना चाहिए स्पेशल स्टेटस क्या होता है, किसको मिलता है, किस स्टेट को मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए, अगर हम देंगे तो क्या होगा, नहीं देंगे तो क्या होगा, और इसकी हिस्ट्री इंडिया में क्या रही है। ठीक है, सबसे पहले हम देखेंगे special category status for states. Special category status for states. 1969 में फिफ्थ फाइनेंस कमीशन ने, 1969 में फिफ्थ पांचवी फाइनेंस कमीशन ने एक फार्मूला दिया था जिसको हम गाडगिल फार्मूला बोलते हैं। कौन सा formula? Gadgil, G A D G I L, Gadgil formula दिया था। इस फार्मूला के तहत उसने ये बोला था कि स्पेशल कैटेगरी स्टेटस मिलना चाहिए किसको? कुछ स्टेट्स को। ठीक है, जैसे कि कुछ स्टेट्स गरीबी में जीती हैं, फॉर एग्जांपल बिहार, आंध्र प्रदेश, ये हमेशा से ही स्पेशल स्टेटस की डिमांड करती रही है, क्योंकि ये गरीब स्टेट है, ठीक है। लेकिन ये स्टेटस देते हुए गवर्नमेंट को डर भी लगता है, क्योंकि अगर हम इनको देंगे तो फिर उड़ीसा, छत्तीसगढ़ जैसी स्टेट्स भी मांगेंगी, ठीक है, हो सकता है और स्टेट्स भी मांगनी स्टार्ट कर दे, ठीक है, इसलिए गवर्नमेंट इसको देते हुए डरती भी है, ठीक है। दूसरी तरफ ये तो हमने देखा special category status for states, ये क्या था? Special category status for states, ये गाडगिल फार्मूला ने दिया था, ठीक है। लेकिन दूसरी तरफ एक और स्टेटस भी होता है जिसको हम बोलते हैं स्पेशल स्टेटस। स्पेशल स्टेटस ये अलग है, स्पेशल कैटेगरी स्टेटस अलग चीज़ है, स्पेशल स्टेटस अलग चीज़ है। अब स्पेशल स्टेटस जो है वो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमारी स्टेट्स को खुद देता है, जबकि स्पेशल कैटेगरी स्टेटस जो है वो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन नहीं देता है। वो कौन देता है? वो तो गाडगिल फार्मूला ने, फाइनेंस कमीशन ने दिया था, ठीक है। फाइनेंस कमीशन ने भी तब दिया था जब इनकी एनडीसी और प्लानिंग कमीशन की मीटिंग्स हुई थी। एनडीसी ने की रिकमेंडेशन, आप ये कह सकते हो प्लानिंग कमीशन की रिकमेंडेशन पे ये मिला था। यानी कि कहने का मेन मेन मतलब ये है कि स्पेशल कैटेगरी स्टेटस जो है वो हमें कॉन्स्टिट्यूशन ने नहीं दिया है। तो कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें कौन सा स्टेटस दिया है? स्पेशल स्टेटस। कहां पर दिया है? कॉन्स्टिट्यूशन का एक पार्ट है पार्ट 21, उसको आपने ऐसे लिखना है, पार्ट 21 को part X X I. Part 21 में आर्टिकल 371, आपको पता है आर्टिकल 370 तो जे एंड के का था, तो उससे मिलता जुलता आर्टिकल है आर्टिकल 371, जिसके अंदर कॉन्स्टिट्यूशन स्टेट्स को, कुछ स्टेट्स को स्पेशल स्टेटस प्रोवाइड करता है। अब इसको हम इलीगल नहीं कह सकते क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल खुद हमें दे रहा है, राइट। इसके बारे में जानेंगे। अब इसका क्राइटेरिया क्या है और रीजंस क्या हैं देने के, तो लिखो रीजंस। देखो मैं किसकी बात कर रहा हूँ, स्पेशल स्टेटस की बात कर रहा हूँ, स्पेशल कैटेगरी स्टेटस की बात मैं यहाँ पे नहीं कर रहा, दोनों अलग हैं।
जे एंड के।
नहीं, अभी, अभी नहीं, अभी आप सिर्फ लिखो इसको। अभी तो छूट गया ना, 370 था वो छूट गया इसका। 371 अभी भी है, यस वहाँ पे अभी भी है, वो वाला अभी भी कुछ स्टेट्स को है। उसके हम रीजंस देखेंगे, क्या रीजंस होते हैं। Number 1, backward region. Number 2, cultural and economic factors. Number 3, law and order disturbance. और number 4, protection of the locals. ये चार क्राइटेरिया होते हैं, backward region, cultural and economic backwardness, law and order disturbances and protecting the locals. ये चार रीजंस के ऊपर स्पेशल स्टेटस जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन स्टेट्स को देता है under article 371 under part 21 of the constitution. अब हम देखेंगे कि जो स्पेशल कैटेगरी स्टेटस मिलता था अब ये बंद हो गया है। अब स्पेशल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, ये अब बंद हो गया मिलना। ये बंद क्यों हुआ है सबसे पहले, और ये बंद कब हुआ? स्टार्ट तो हमने देख लिया 1963 में हुआ था, लेकिन ये बंद क्यों हुआ ये हम देखेंगे। तो आप लिखो चैलेंजेस, आप ऊपर लिख लो special category status for states challenges. Challenges क्या क्या आएँगे अगर हम स्टेट्स को स्पेशल कैटेगरी स्टेटस देते हैं, जैसा कि गाडगिल फार्मूला ने कहा था, तो वो अभी भी देते हैं, तो चैलेंजेस क्या क्या आएँगे। चैलेंजेस सबसे बड़ा ये आएगा, number 1, domino effect. Domino effect यानी कि अगर हम एक स्टेट को देंगे तो सारी स्टेट्स मांगना स्टार्ट करेंगी। इसमें स्पेशल स्टेटस में एक्चुअली मिलता क्या है स्टेट्स को? पैसा। पैसा कौन देता है? सेंटर। कितना पैसा मिलता है? जितना जनरल एक आम स्टेट को मिलता है उससे 10 गुना ज़्यादा। तो हर स्टेट चाहेगी कि हमें ज़्यादा पैसा मिले, क्योंकि ज़्यादा पैसा मिलेगा तो वो सीएम के पास आएगा, सीएम उसको डिस्ट्रीब्यूट करेगा मिनिस्टर्स में, मिनिस्टर्स डिस्ट्रीब्यूट करेंगे डिस्ट्रिक्ट्स में, और डिस्ट्रिक्ट्स डिस्ट्रीब्यूट करेंगे उसको पंचायत्स में या ब्लॉक्स में, ठीक है ना। सबसे पहले तो वो टॉप के बंदे के पास ही आएगा, फिर चलता चलता वो नीचे आएगा। अब जितना ज़्यादा पैसा आएगा उतनी ज़्यादा डेवलपमेंट होगी डिस्ट्रिक्ट्स की भी, विलेजेस की भी, स्टेट की भी।
लेकिन उसके साथ एक ड्रॉबैक भी है कि उतनी ज़्यादा करप्शन भी होगी, क्योंकि हो सकता है कि सीएम जो है वो ऑनेस्ट ना हो और वो बाकी सारे लोगों को पैसा देता जाए, एमपीज़ को पैसा देता जाए, एमएलएस को पैसा देता जाए, वो रिच होते जाएं, लेकिन विलेजेस भी रिच ना हो, डिस्ट्रिक्ट्स भी रिच ना हो, स्टेट भी रिच ना हो, लेकिन एमपीज़ और एमएलएज रिच होते जाए। इसका ये भी एक इफेक्ट हो सकता है, इसलिए गवर्नमेंट ये देते हुए डरती भी है। तो सबसे पहले रीज़न ये है कि डोमिनो इफेक्ट होगा। For example Bihar, Andhra Pradesh starting से ये स्टेटस मांगते रहे हैं, लेकिन अगर हम इनको ये दे देते हैं तो ओडिशा, छत्तीसगढ़, राजस्थान ये स्टेट्स भी मांगना स्टार्ट कर देंगी, झारखंड, ये सारी स्टेट्स भी मांगना स्टार्ट कर देंगी। तो हम इतना पैसा लाएंगे कहाँ से, ठीक है। तो पहला पॉइंट था domino effect. Number two, criteria is arbitrary, या ऐसे लिखो criteria for granting special category status is arbitrary. तो अगर हमने ये पीछे क्राइटेरिया देखा कि लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम कहाँ पे है, बैकवर्ड रीजन कौन कौन से, हर स्टेट में कोई ना कोई रीजन बैकवर्ड होता है, ठीक है। आंध्र प्रदेश में अगर हम बात करें तो आंध्र प्रदेश बैकवर्ड है, लेकिन उसका हैदराबाद जो है वो बैकवर्ड नहीं है, वो बहुत ज़्यादा डेवलप है, है ना। आंध्र प्रदेश का एक रीजन जो काफ़ी ज़्यादा पुअर था वो था तेलंगाना, ठीक है। उसको हमने स्टेट ही अलग बना दिया, क्योंकि तेलंगाना हमेशा से हैदराबाद मतलब आंध्र प्रदेश का पार्ट था और वो हमेशा पैसा पैसा मांगता रहता था, तो उसकी वजह से पूरे आंध्र प्रदेश को पैसा देना पड़ता था। हमने उस स्टेट को ही अलग कर दिया, तेलंगाना। अगर आप देखोगे हिस्ट्री में तेलंगाना हमेशा से पुअर रीजन रहा है, जबकि आंध्र प्रदेश हमेशा से रिच रीजन रहा है। अब प्रॉब्लम ये थी, जब इनकी डिवीजन होनी थी दोनों स्टेट्स की, तो जोग्राफिकली हैदराबाद जो था वो तेलंगाना में पड़ रहा था। अब तेलंगाना तो चाहेगा कि हैदराबाद एक रिच है सिटी और उसकी कैपिटल भी है, फाइनेंशियल कैपिटल भी है और पॉलिटिकल कैपिटल भी है, तो उसको मिल जाए। तो वो तेलंगाना को तो मिलना ही था, क्योंकि वो लाई वहीं पे जोग्राफिकली वहीं पे लाई कर रहा था, उसको मिल गया। लेकिन आंध्र प्रदेश वाले लोग शोर मचाने लगे कि ये छः महीने उसको मिले, छः महीने हमें मिले, लेकिन ये मिला तो तेलंगाना को ही, ठीक है। तो हमने ये स्टेट्स की डिवीजन कर दी, क्योंकि हमेशा से हैदरा Andhra Pradesh special category status की डिमांड करता था, और अगर हम उसको देते तो फिर सारी स्टेट्स ये चीज़ मांगती रहती। तो क्राइटेरिया आर्बिट्रेरी है, यानी कि देखो अगर आप ये ये क्राइटेरिया बोलते हो कि जी हमारी स्टेट में लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम है, तो कौन सी स्टेट आज ऐसी है जहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम नहीं है? पंजाब में है, हरियाणा में है, तमिलनाडु में है, हर स्टेट में है। अगर आप बोलोगे जी हमारा जी लोकल्स को प्रोटेक्ट करना है हमने, उनको जॉब्स देनी है, जैसे कि हमने कल पढ़ा हरियाणा के केस में, तो सारी स्टेट्स बोलेंगी हमने भी प्रोटेक्ट करना है। अगर हम बोलेंगे हमारे रीजन्स बैकवर्ड हैं तो सारी स्टेट्स में कोई ना कोई रीजन बैकवर्ड होता है। जैसे जे एंड के में लगाओ तो जे एंड के में भी बहुत सारे रीजन जो है वो बैकवर्ड है। कल्चरल एंड इकोनॉमिक फैक्टर्स तो वो सारी स्टेट में होते हैं, ठीक है। तो ये आर्बिट्रेरी है, यानी कि कोई सेट फार्मूला नहीं है, इसको किसी भी स्टेट को आर्बिट्रेरी हम बोल के उसको पैसा दे सकते हैं। अब जनरली क्या होता है, इसका, इसका वैसे हमें यहाँ पर डिस्कस करना नहीं चाहिए, इसका मिसयूज़ होता था। मिसयूज़ ये होता था कि अगर सेंटर में बीजेपी गवर्नमेंट है या कांग्रेस, पहले तो कांग्रेस गवर्नमेंट ही रही है ना, और स्टेट में सपोज करो बिहार में भी कांग्रेस गवर्नमेंट है, तो वो उसको पैसा दे देगी। क्यों? क्योंकि वो उसकी अपनी गवर्नमेंट है, और बहाना लगाएगी वो ये कि यहाँ पर तो ये सब प्रॉब्लम्स हैं इसलिए हम इसको पैसा दे रहे हैं। जबकि सपोज करो जे एंड के में एनसी की गवर्नमेंट है और वहाँ पे भी प्रॉब्लम है, लेकिन कांग्रेस गवर्नमेंट वहाँ पे पैसा नहीं देगी क्योंकि वो उसकी गवर्नमेंट नहीं है। अब सपोज करो जे एंड के में जे एंड के में भी कांग्रेस गवर्नमेंट आ गई तो वो वहाँ पे पैसा दे देगी क्योंकि वहाँ सेंटर में भी उसकी गवर्नमेंट है, स्टेट में भी उसकी गवर्नमेंट है, ठीक है ना, क्योंकि उसके अपने ही लोग हैं। तो पॉलिटिकल कंसिडरेशन करके पैसा दे दिया जाता था, जब एक्चुअल कंसिडरेशन यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव कंसिडरेशन को कंसिडर नहीं किया जाता था। इसलिए स्पेशल कैटेगरी स्टेटस देना अब बंद हो गया है। दूसरा next point, no perceptible change, P E R C E P T I B L E change, no perceptible change मतलब हमने इतनी साल बिहार को, आंध्र प्रदेश को पैसा दिया, बहुत पैसा दिया, लेकिन तब भी उनमें कोई परसेप्टिबल चेंज नहीं आई। दस गुना ज़्यादा पैसा देकर भी वो वैसी की वैसी रही, ठीक है ना। इसलिए हमने अल्टीमेटली डिसाइड ये किया कि स्पेशल कैटेगरी स्टेटस को हम ख़त्म करेंगे, ठीक है। आगे चलते हैं, way forward, special category status में वे फॉरवर्ड। वे फॉरवर्ड क्या है? तो वे फॉरवर्ड हमने ये निकाला कि स्पेशल कैटेगरी स्टेटस को क्रॉस कर दो, ये अब नहीं है, it has been abolished.
अब सवाल ये पैदा होता है कि हमने इसको एबॉलिश क्यों किया, तो उसका अगर कोई क्वेश्चन आपसे पूछे तो उसका आंसर ये है कि बेसिकली स्पेशल कैटेगरी स्टेटस जो था वो दिया किसने था, स्टार्ट कहाँ से हुआ था ये देना। ये प्लानिंग कमीशन होती थी हमारे इंडिया में। प्लानिंग कमीशन को एडवाइस किया था नेशनल डेवलपमेंटल काउंसिल एनडीसी ने। प्लानिंग कमीशन होती थी, प्लानिंग कमीशन को एडवाइस करती थी एनडीसी, ठीक है। तो एनडीसी ने एडवाइस किया था पीसी को क्या कि स्पेशल कैटेगरी स्टेटस दिया जाए, तो हमने दे दिया। आज की डेट में अगर हम बात करें तो प्लानिंग कमीशन जो है वो ख़त्म हो गई है। अल्टीमेटली जिसने स्पेशल कैटेगरी स्टेटस दिया वो प्लानिंग कमीशन ही अब एबॉलिश हो गई है। तो जब बॉडी ही एबॉलिश हो गई तो फिर स्पेशल कैटेगरी स्टेटस को भी एबॉलिश हो जाना चाहिए, राइट। इसलिए हमने इसको एबॉलिश कर दिया। जबकि दूसरी तरफ जो मैंने बताया कि स्पेशल स्टेटस ऑफ स्टेट्स है, स्पेशल स्टेटस ऑफ स्टेट्स है, वो आज भी जारी है, क्योंकि वो पार्ट 21 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 371 में कॉन्स्टिट्यूशन खुद प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है ना, इसलिए वो जारी रहेगा, हमेशा जारी रहेगा जब तक ये आर्टिकल 371 ही ख़त्म ना हो जाए तब तक ये जारी रहेगा। इसके ऑपोजिट स्पेशल कैटेगरी स्टेटस हमने ख़त्म कर दिया। क्यों? क्योंकि जिस बॉडी ने वो बनाया था प्लानिंग कमीशन वो खुद ही ख़त्म हो गई, इसलिए हमने ये भी ख़त्म कर दिया। ये जानते हुए अब हम एक और चीज़ देखेंगे लास्ट में कि रघुराम राजन कमेटी 2013, रघुराम राजन कमेटी 2013, उसने एक 10 इंडिकेटर्स दिए थे। It gave 10 indicators for least developed states, for recognizing least developed state, least, least developed states. अब रघुराम राजन कहते कि हम कैसे रिकॉग्नाइज करें कि एक स्टेट जो है वो लीस्ट डेवलप है, ठीक है ना, तो हम कैसे रिकॉग्नाइज करेंगे? तो ये 10 इंडिकेटर्स उसने दिए, ये 10 इंडिकेटर्स आपको पता होने चाहिए। तो ये 10 इंडिकेटर्स हैं। नंबर 1, पर कैपिटा एक्सपेंडिचर।
पर कैपिटा एक्सपेंडिचर यानी कि उस स्टेट का एक बंदा पर कैपिटा मतलब वन पर्सन वो कितना एक्सपेंडिचर करता है पर मंथ। इससे पता चलेगा कि उस स्टेट में पॉवर्टी है या रिचनेस है। Number two education, number three health. Health तो हेल्थ और एजुकेशन दो ऐसे क्राइटेरिया होते हैं जहाँ से हमें पता चलता है कि वो स्टेट डेवलप्ड है या डेवलपिंग है। यानी कि अगर वहाँ पे एजुकेशन रेट अच्छा है तो वो अच्छी है, अगर हेल्थ रेट भी अच्छा है वो तब भी अच्छी है। लेकिन अगर एजुकेशन और हेल्थ दोनों ही बुरे हैं, यानी कि लोगों को मलेरिया हो रहा है, डेंगू हो रहा है, लोग बीमार पड़ रहे हैं, एजुकेशन में भी नहीं है वो कुछ, तो वो स्टेट लीस्ट डेवलप में आएगी। Next, household amenities. Household amenities, घर में लोग जो चीज़ें यूज़ करते हैं जैसे वॉशिंग मशीन, टीवी, ये देखा जाता है कि हाउस होल्ड एम्यूनिटीज़ क्या क्या यूज़ हो रही है, ठीक है, ऑन एन एवरेज क्या क्या एम्यूनिटीज़ वो लोग यूज़ करते हैं। Next, poverty rates, poverty rates. Next, female literacy. Next, percentage of schedule caste and schedule tribes, percentage of schedule caste and schedule tribes. अगर percentage of schedule caste schedule tribes ज़्यादा है तो वो लीस्ट डेवलप में आएगी, अगर कम है तो वो डेवलप्ड में आएगी। Next, urbanisation rate. Urbanisation rate यानी कि उस स्टेट का अर्बनाइजेशन रेट कितना है, यानी कितने लोग गांव से चलकर अर्बन शहर, अर्बन में आ रहे हैं, माइग्रेशन कितनी हो रही है। अगर ज़्यादा हो रही है तो वो स्टेट लीस्ट डेवलपमेंट नहीं आएगी, अगर कम हो रही है तो वो इसमें आएगी। Financial inclusion, financial inclusion, I N C L U S I N. तो फाइनेंशियल इंक्लूजन होती है, जैसे हमने कल देखा कि कितने लोग जो गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं उसमें वो कवर हो रहे हैं। और अगर हम स्टेट की ग्रोथ की बात करें, यानी कि जीडीपी अगर हम निकालें एक पर्टिकुलर स्टेट की, है ना, तो उसमें लोग इन्वॉल्व हो भी रहे हैं या नहीं हो रहे, या सिर्फ जीडीपी ऊपर जा रही है। जैसे हमने देखा कि इंडिया की जीडीपी सेकंड नंबर पे या थर्ड नंबर, थर्ड नंबर पे आ चुकी है, लेकिन लोग अब भी गरीब हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि इंडिया में फाइनेंशियल इंक्लूजन प्रॉपर नहीं हुआ है, ठीक है। सिमिलरली स्टेट्स का भी। Next, physical connectivity, फिजिकल कनेक्टिविटी ये इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ी हुई है कि रोड्स कितनी बनी हुई है गांव में और शहरों में, उनमें कनेक्टिविटी शहरों में कितनी है, विलेजेस में कितनी है, और क्या वहाँ पे ये फाइबर, डिजिटल फाइबर नेटवर्क्स ये सारा कुछ लग गया है या नहीं लगा है, ठीक है, वहाँ पे स्कूल्स कॉलेजेस पक्के हैं या कच्चे हैं, ये सारा कुछ हमने इसमें देखना है। अब एक और चीज़, हाँ आप समझा ही दिया स्पेशल कैटेगरी और स्पेशल स्टेटस में डिफरेंस भी मैंने समझा दिया, ठीक है, यही है इसमें, ठीक है। ये आज के दो टॉपिक्स थे जो हमने करने थे, ये कल छूट गए थे, तो कल हम इसके आगे चलेंगे। अब मंडे को तो छुट्टी है, ठीक है, तो हम ट्यूसडे को नेक्स्ट करेंगे, ठीक है, वही पांच टॉपिक्स लेंगे।